दोस्तों, कुछ लोग होते हैं जिन्हें एडवेंचरस प्लेसेस पे जाना पसंद होता है। क्या आपको भी एडवेंचर पसंद है? अगर आप भी एडवेंचर के शौकीन हैं और दुनिया की सबसे खतरनाक bridges के बारे में जानना चाहते हैं तो ये वीडियो आपके लिए है। आज हम दुनिया के 10 सबसे खतरनाक ब्रिजों के बारे में जानेंगे। तो आपके कीमती समय को बर्बाद न करते हुए शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। दोस्तों, ट्रिफ्ट bridge का नाम दुनिया के सबसे खतरनाक bridges में शामिल है। अल्प्स पर्वत के दो पहाड़ों को जोड़ने वाला यह bridge स्विट्जरलैंड के गैडमेन के पास झील पर बना हुआ है।
ट्रिप्सी।
यह bridge जमीन से 330 फीट ऊंचा और 560 फीट लंबा है। इसे 2004 में बनाया गया था। हर साल 20,000 से भी ज्यादा टूरिस्ट ट्रिफ्ट ग्लेशियर को देखने आते हैं। इस bridge को 12 जून 2009 को रिप्लेस करके नए तौर पे बनाया गया था, जिसमें छह हफ्ते का वक्त लगा था। दोस्तों, हमारा अगला खतरनाक bridge Carrick a red rope है, जो कि नॉर्थर्न आयरलैंड के काउंटी एंट्रिम में बॉलिनट्रॉय के पास एक रस्सी का bridge है। इसका निर्माण 2008 में हुआ। यह bridge छियासठ फीट लंबा और नीचे चट्टानों से अंठानवे फीट ऊपर है। हर साल लाखों टूरिस्ट यहाँ आते हैं। हुसैनी हैंगिंग bridge पाकिस्तान के सबसे पुराने bridges में से एक है। ये bridge एक पहाड़ से दूसरे पहाड़ तक रस्सी और लकड़ी के तख्तों से बनाया गया है। यह bridge 100 फीट ऊंची और 660 फीट लंबी उग्र हुंजा नदी के ऊपर लटका हुआ है। यह तब ज्यादा डरावना हो जाता है जब स्थानीय लोग bridge पार कर रहे हो और तेज हवा के कारण bridge तेजी से हिलने लगता है। झांगजियाजी ग्लास bridge हमारा अगला bridge है, जो कि चाइना के वुलिंगयुआन क्षेत्र के ऊपर हुनान के झांगजियाजी में एक स्काई वॉक bridge है। दो पहाड़ी चट्टानों के बीच बनाया गया यह bridge टूरिस्ट के आकर्षण के तौर पर बनाया गया है। यह bridge ट्रांसपेरेंट ग्लास का बना हुआ है। इसकी लंबाई 1410 फीट और चौड़ाई 20 फीट है। जमीन से लगभग 980 फीट ऊपर लटका हुआ है। एक बार में इसमें 800 लोग विजिट कर सकते हैं। ये इतना मजबूत है। मरियन ब्रुके मरिया bridge जर्मनी के न्यूश्वानस्टीन कैसल के बगल में एक स्टील का bridge है। इस bridge को 1845 में बवेरिया के राजा मैक्स विलियम द्वितीय ने लकड़ी से बनवाया था। इस bridge का नाम अपनी पत्नी के नाम पे रखवाया। 1866 को उनके बेटे ने इस bridge को स्टील के bridge से रिकंस्ट्रक्शन करवाया। यह bridge जमीन से 200 फीट ऊपर है और इसकी लंबाई 115 फीट है। दोस्तों, हमारा अगला bridge मलेशिया का लॉन्ग कावी स्काई bridge है, जो कि 2005 में खोला गया था। यह bridge केदाह में लॉन्ग कावी के मुख्य आइलैंड पुलाव लॉन्ग कावी पर गुनुंग मेट सिंकांग के शिखर पर है। यह bridge डेक समुद्र तल से 2170 फीट ऊपर है। 410 फीट का घुमावदार पैदल चलने वाला bridge केबल से जुड़ी हुई है। विजिटर यहाँ केबल कार के थ्रू टॉप स्टेशन से bridge तक जा सकते हैं।
अमेरिका के कोलोराडो में।
साल उन्नीस सौ उनतीस में रॉयल जॉर्ज bridge का निर्माण किया गया था। आर्कनसस नदी के एक तिरपन फीट ऊपर बना हुआ ये bridge सबसे खतरनाक bridges में से एक है। इनकी लंबाई 1260 फीट है और चौड़ाई 18 फीट है। दोस्तों, हमारा अगला bridge कनाडा में स्थित कैपिलानो सस्पेंशन bridge है, जिसका निर्माण अठारह सौ नवासी में किया गया था। इसका निर्माण नदी को पार करने के लिए किया गया था। यह 460 फीट लंबा और इसकी ऊंचाई 230 फीट है। अमेरिका के फ्लोरिडा के मोनरो काउंटी में फ्लोरिडा कीज में स्थित ये bridge सेवन माइल bridge के नाम से जाना जाता है। यह मिडिल कीज में नाइट कीज को बॉटम कीज में डक की से जोड़ता है।
लिटिल।
यह कीज में ओवरसीज हाईवे का हिस्सा है, जो 3813 किलोमीटर यूएस रूट वन का हिस्सा है। इसकी कुल लंबाई दस हजार आठ सौ सतासी किलोमीटर है, चौड़ाई 38 फीट है। यहाँ पर दो bridge है। नया bridge ट्रेवल करने के लिए यूज किया जाता है और पुराना bridge पैदल चलने के लिए यूज किया जाता है। उन्नीस सौ सतासी में निर्मित द bridge ऑफ इमॉर्टल्स चीन के अनहुई प्रांत के हुआंगशान पर्वत श्रृंखला को आपस में जोड़ने के लिए बनाया गया था। ऊंचे पहाड़ पर लकड़ी से बना यह पतली bridge बहुत ही खतरनाक है। इस पर्वत की चोटी तक पहुंचने का रास्ता आसान नहीं है। पहाड़ों की चोटी पर खड़ी चट्टानों पर बहुत सारी सीढ़ियां चढ़नी पड़ती है। दोस्तों, ये थे दुनिया के 10 खतरनाक bridges. आई होप कि आपको इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.